Hey everyone, this is Rupali and आप सभी का स्वागत है aspiring teachers चैनल पे। तो गाइस, हमने लास्ट सेशन में प्रिपेयर किया था पर्सनालिटी के बारे में कि पर्सनालिटी के बारे में हमने थोड़ा सा इन्फॉर्मेशन और इंट्रोडक्शन पार्ट समझा था कि पर्सनालिटी क्या होती है, उसको हम क्या बोलते हैं। और उसी के अंदर मैंने आपको बताया था कि कुछ हमारी थ्योरीज होती हैं पर्सनालिटी के अंदर जो बहुत इंपॉर्टेंट है आपके हर एक पेपर के अंदर, उसके अंदर पूछी जाती हैं पर्सनालिटी की थ्योरी। जैसे कि आप REET का एग्ज़ाम प्रिपेयर करते हो, आपका DSSSB हो गया, KVS हो गया, तो उसके अंदर बहुत इंपॉर्टेंट है ये आपका कॉन्सेप्ट। तो हम उन्हीं की थ्योरी को आज का जो हमारा सेशन रहेगा उसके अंदर हमारा सेशन रहेगा, इसके अंदर हमारा हम बात करेंगे Kretschmer's theory की, जो हमने बात करी थी एक आपकी टाइप थ्योरी जो होती है, कौन सी टाइप थ्योरी होती है, उसका type theory of personality के अंदर एक थ्योरी आती है Kretschmer की, ठीक है। तो इसके बारे में हम बात करेंगे कि Kretschmer कौन थे, इनकी थ्योरी उन्होंने कैसे बताई है। और अगर ये सेशन आपको अच्छा लगे तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। ये आपके सभी टीचिंग एग्जाम्स, जितने भी टेट एग्जाम्स हैं, आपके स्टेट टेट हैं, आपके आपका यूपी टेट हो गया, आपका यहाँ पे यू टेट हो गया, आपका एच टेट हो गया, तो जितने भी स्टेट टेट हैं आपके यहाँ पर सभी के लिए यूज़फुल है और बहुत इंपॉर्टेंट है आपकी ये। तो इन्हीं से आजकल क्वेश्चंस बनने लगे हैं आपके REET के अंदर भी इनसे काफ़ी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो सभी को ध्यान में रखते हुए हम इसकी थ्योरी को डिटेल में समझेंगे कि Kretschmer साहब ने क्या कहा, तो उसके बारे में हम जानेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। Kretschmer's theory या Kretschmer का यहाँ पर सिद्धांत। क्लियर? देखिए, जो Kretschmer साहब थे वो कौन थे यहाँ पर, ये साइकेट्रिस्ट थे। कहाँ के, इनका जन्म कहाँ हुआ था, जर्मन में। क्लियर? तो ये थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन आपको होनी चाहिए जिसके बारे में भी हम पढ़ रहे हैं। तो ये जर्मन साइकेट्रिस्ट थे ये, जिन्होंने किस बात पर रिसर्च करी कि ह्यूमन की जो बॉडी टाइप होते हैं, ह्यूमन टाइपोलॉजी होती है, उसके बारे में उन्होंने रिसर्च करी। इनका जन्म कब हुआ था यहाँ पर जर्मन के अंदर, 8 अक्टूबर, कब हुआ था, 8 अक्टूबर 1888 के अंदर। 8 अक्टूबर 1888 के अंदर इनका जन्म हुआ और इनकी मृत्यु कब हुई यहाँ पर, he died on 8 February 1964, ठीक है। और इन्हीं सालों के बीच में इन्होंने यहाँ पर रिसर्च करी एक ह्यूमन ह्यूमन बॉडी टाइप के ऊपर कि यहाँ पर ह्यूमन बॉडी टाइप की टाइपोलॉजी क्या होती है, कि जैसे कि उनका आकार कैसा होता है उसके बारे में उन्होंने उनकी करेक्टरिस्टिक्स बताई यहाँ पर कि बॉडी का जैसे कि आकार, बॉडी की करेक्टरिस्टिक्स होते हैं, कोई पतले होते हैं, कोई मोटे होते हैं, कोई फैटी हो गया, कोई हेल्दी हो गया, कोई स्किनी हो गया।
उनके ऊपर उन्होंने यहाँ पर बॉडी करेक्टरिस्टिक्स के साथ साथ उन्होंने रिसर्च करी कि एक इंसान की उनके बॉडी टाइप से उनकी पर्सनालिटी कैसी हो सकती है। तो उन्होंने ये बात, उन्होंने ये सर्च करी। तो देखिए यहाँ पर उन्होंने कितने बातों के बारे में यहाँ पर बताया कि यहाँ पर Kretschmer साहब ने फर्स्ट टाइप कौन सा लिया उन्होंने यहाँ पर कि वो जाता है आपका एस्थेनिक। कौन सा जाता है? A S T H E N I C, asthenic, जिसे हम क्या बोलते हैं? शक्तिहीन। क्या बोलते हैं? शक्तिहीन। यहाँ पर, यहाँ पर उसे क्या बोलेंगे? शक्तिहीन। कि it means asthenic कौन से टाइप के लोग होते हैं यहाँ पर कि जो दुबले पतले होते हैं। कैसे होते हैं? दुबले पतले। दुबले पतले कौन होंगे? कि एकदम एकदम जो बिल्कुल ही लीन होंगे, जिनकी बॉडी बहुत ही यहाँ पे स्किनी टाइप होगी, उसको हम क्या बोलेंगे कि वो कौन सी पर्सनालिटी के अंदर आते हैं यहाँ पर? एस्थेनिक। कि यहाँ पे, यहाँ पे करेक्टरिस्टिक्स क्या हो गई इस बॉडी टाइप की कि वो थिन होते हैं, बहुत ही ज़्यादा पतले होते हैं, उनकी बॉडी टाइप लीन होती है, पतले और लंबे होते हैं यहाँ पर ये, कि उनके अंदर कोई भी इतना मसल मास नहीं होता है। यहाँ पर नो मसल मास, सिर्फ और सिर्फ क्या होती हैं? हड्डियाँ, जिसे हम बोलते हैं ओनली बोन्स होती हैं। तो ये कुछ टाइप्स के लोग हैं एस्थेनिक में आ गए कि यहाँ पे इन टाइप के लोग जो होते हैं वो दुबले पतले होते हैं, कोई मसल मास नहीं होता है। और इनकी पर्सनालिटी यहाँ पर कैसी जाएगी कि वो कैसे होगा यहाँ पर अनसोशिएबल, कि वो जो समाज के अंदर ज़्यादा जुड़ना नहीं चाहते हैं, वो यहाँ पे शाय रहते हैं, शर्म आती है उन्हें ज़्यादा किसी से बोलने में, अकेले रहते हैं, अलोन रहते हैं, उन्हें अकेलापन अच्छा लगता है। और ये इनकी दूसरों को क्रिटिसाइज़ करते हैं, दूसरों की यहाँ पर आलोचना करते हैं यहाँ पर। तो ये एक बॉडी टाइप, ये पर्सनालिटी बता दी उन्होंने एक इस बॉडी टाइप से कि जो लोग पतले दुबले पतले होते हैं, तो ये सारी क्या हो गई बॉडी की करेक्टरिस्टिक्स हो गई हैं, और ये सारी क्या हो गई पर्सनालिटी की करेक्टरिस्टिक्स। ये बात समझ में आई कि उन्होंने चार भागों में बांटा उसको, कि यहाँ पर हम इसको समझते हैं। देखिए एक सेकेंड, यहाँ पर उन्होंने चार भागों में बांटा कि और उसके अंदर क्या क्या बोला कि यहाँ पे लोग कैसे होते हैं और उन्होंने क्या बातें बताई। देखिए चार भाग कौन से हैं इसके, ये चार पर्सनालिटी आ गई हैं जो उनके बारे में उन्होंने चार के बारे में उन्होंने डिस्कस किया। एक है यहाँ पे जो हमने पढ़ा अभी एस्थेनिक, दूसरा है आपका एथलेटिक, तीसरा है आपका फाइनिक या पाइनिक, आप जिसे कुछ भी बोल सकते हैं। यहाँ पे चार भाग आ जाएंगे इसके। और चौथा है आपका यहाँ पर इसके साथ साथ डिस्प्लास्टिक।
ये इसके थ्री इंपॉर्टेंट हैं, ये जो तीन हैं आपके यहाँ पर, ये आप जो देख रहे हैं ये तीन इंपॉर्टेंट पार्ट्स हैं, एस्थेनिक, एथलेटिक एंड फाइनिक। इनके बारे में हम ज़्यादा पढ़ेंगे क्योंकि पेपर में इन्हीं से ही पूछा जाता है। ये आपका फर्स्ट, सेकंड एंड थर्ड। इसके बारे में हमने जान लिया कि एस्थेनिक क्या होते हैं, शक्तिहीन होते हैं, दुबले पतले लोग होते हैं, जो जिनका बॉडी टाइप कैसा होता है, बहुत ही पतला होता है, थिन होता है, यहाँ पर यहाँ पर लीन होती है उनकी बॉडी, लंबे दुबले पतले इंसान होते हैं, कोई मसल मास नहीं होता है, सिर्फ और सिर्फ क्या होती हैं, हड्डियाँ होती हैं। तो इनका पर्सनैलिटी क्या बन जाएगा, उनकी पर्सनैलिटी कैसी हो गई, अनसोशल होते हैं, वो ज़्यादा शर्माते हैं, उन्हें अकेले रहना पसंद होता है और दूसरों की आलोचना करते हैं, क्रिटिसाइज़ करते हैं। तो उनकी ये क्या हो गई, ये उनकी पर्सनैलिटी हो गई। यहाँ पर ये चीज़ समझ में आई। अब दूसरा पढ़ते हैं कि यहाँ पर देखिए हिंदी में भी एक बार देख लेते हैं, यहाँ पर हिंदी में क्या लिखा है। तो क्रेशमर साहब के यहाँ पर क्लासिफिकेशन उन्होंने दी है। सबसे पहला आ गया आपका एस्थेनिक, जो हमने पढ़ा, इसमें दुबले पतले और छोटे कंधे वाले व्यक्ति आते हैं, ये दूसरों की आलोचना करना पसंद करते हैं, जो हमने अकॉर्डिंगली पढ़ लिया है। दूसरा आता है आपका एथलेटिक। एथलेटिक क्या होते हैं, जैसे कि खिलाड़ी, आपको पता है कि यहाँ पर जो कोई भी जो गेम्स होते हैं उसके अंदर पार्ट लेते हैं, तो यहाँ पे जो व्यक्ति शरीर से हष्ट पुष्ट, it means कि यहाँ पर हेल्दी रहते हैं। कौन होते हैं, हेल्दी होते हैं और स्वस्थ रहते हैं, वो आते हैं इसमें एथलेटिक के अंदर। इनका जो शरीर होता है गठा हुआ होता है। तो यही हमने पढ़ा कि एथलेटिक के अंदर इनका यहाँ पर पढ़ते हैं, जो एथलेटिक के अंदर होते हैं ये हेल्दी बॉडी होती है इनकी। यहाँ पर क्या कैसी होती है, हेल्दी बॉडी होती है। मसल मास जो होता है, मसल और बोन के बीच में बैलेंस रहता है यहाँ पर इनका। जितना मसल मास है उतनी मतलब वैसे ही उनकी होती है, ना ज़्यादा मोटे होते हैं ना ज़्यादा ही पतले होते हैं, ये ये हेल्दी रहते हैं हर एक काम को करने में। तो जो ऐसे लोग होते हैं उनकी पर्सनैलिटी कैसी रहेगी, एनर्जेटिक रहेगी यहाँ पर, कि वो ज़्यादा उनके अंदर बहुत एनर्जी रहेगी, पॉजिटिव रहते हैं ये लोग, बहुत ज़्यादा ऑप्टिमिस्ट होते हैं ये, और ये किसी भी सिचुएशन के साथ क्या कर सकते हैं, एडजस्ट कर सकते हैं ये। तो ये इनके इंपॉर्टेंट फीचर हो गए एथलेटिक के अंदर कि ये हेल्दी होते हैं, इनकी बॉडी मसल मास और बोन्स जो होती हैं इनके अंदर बैलेंस रहता है यहाँ पर, और एनर्जेटिक रहते हैं और एडजस्ट कर सकते हैं किसी भी सिचुएशन के अंदर। तो ये दोनों पार्ट हमारे हो जाते हैं जैसे कि हमारे अकॉर्डिंगली। नेक्स्ट है आपका यहाँ पर फाइनिक। यहाँ पर इसको हम क्या बोलेंगे, गोल काय। It means कि यहाँ पे गोला काया इसे बोलते हैं कि जिनका शरीर जो होता है एकदम यहाँ पे एकदम मोटा होता है, यहाँ पर गोल की तरह होते हैं, उसको हम क्या बोलते हैं, गोल मटोल भी बोल सकते हो आप लोग इन लोगों को। आपने देखा होगा कि काफ़ी हेल्दी लोग होते हैं यहाँ पर, फैटी टाइप होते हैं, तो वो लोग आते हैं इसमें फाइनिक में। गोल काई भी बोल सकते हैं, गोल मटोल भी बोल सकते हैं। यहाँ पर इनकी जो बैलेंस रहता है ये हैं, और जो बहुत ही लीन रहते हैं एकदम की एकदम स्ट्रेट डंडी की तरह, और वो लोग आते हैं एस्थेनिक के अंदर। ये पार्ट समझ में आया।
देखिए इसका समझेंगे यहाँ पर फाइनिक कौन होते हैं, इसके अंदर जो आते हैं जो लंबाई में कम होते हैं यहाँ पर, जिनका श-, जिनकी जो लंबाई होती है, इट मीन्स हाइट होती है, हाइट तो यहाँ पर कम होती है, पर इनका जो शरीर होता है वो गोल मटोल होता है। क्या होता है, इनका जो वेट होता है एकदम गोल मटोल होता है यहाँ पर, और तथा पेट आगे भी निकला हुआ होता है। आपको पता है कि गोल मटोल होगा तो आजकल सभी आंटियों का, सभी अंकल का सब गोल मटोल हुए पड़े हैं लॉकडाउन में घर में बैठे बैठे, और यहाँ पे सारे कैसे होते जा रहे हैं, गोल मटोल गोल गप्पे की तरह होते जा रहे हैं। तो वो लोग किस में आएंगे, यहाँ पे फाइनिक में आ जाते हैं। ऐसे व्यक्ति जो होते हैं मिलनसार रहते हैं यहाँ पर, यहाँ पर ये हेल्पिंग नेचर के होते हैं, इन्हें इन्हें हम क्या बोल सकते हैं, दूसरों की मदद करना अच्छा लगता है इन्हें। सोशेबल होते हैं कि यहाँ पर समाज से जुड़ना इन्हें पसंद रहता है, यहाँ पर मिलनसार होते हैं ये लोग यहाँ पर। तो ये आप इसे बोल सकते हो कि ये एनर्जेटिक होते हैं, ये फ्रेंडली नेचर के होते हैं इन्हें। तो ये सारी किसकी करेक्टरिस्टिक हो गई आपकी यहाँ पर, फाइनिक की। तो इसमें आप क्या लिख सकते हो कि ये जो लोग होते हैं ये हमारे फ्रेंडली नेचर के होंगे, यहाँ पर इन्हें मिलना जुलना बहुत पसंद होगा, यहाँ पर ये सोशेबल रहेंगे, इन्हें समाज के साथ जुड़ना अच्छा लगेगा यहाँ पर। तो ये सारे लोग आ जाते हैं फाइनिक में। क्लियर हुआ ये कॉन्सेप्ट आपका? इतना ही आपको पढ़ना है और इतना ही इम्पॉर्टेंट है, इन सब के बारे में आपको पता होना चाहिए। दोबारा से एक बार चौथे पार्ट को भी देख लेते हैं। डिस्प्लास्टिक क्या होता है आपका, मिश्रित जिसे हम बोलते हैं। यहाँ पर सभी जो इन तीनों का जो प्रकार है यहाँ पर, ये किसके अंदर इंक्लूड होता है, फोर्थ वन के अंदर, कि यहाँ पर इसके अंतर्गत आएंगे कौन से, इसमें लंबे चौड़े भी आ जाते हैं, नाटे व्यक्ति भी आ जाते हैं, क्योंकि यह तीनों का मिश्रण भी होता है यहाँ पर। क्लियर हो गया? तो उसे क्या कहेंगे हम, डिस्प्लास्टिक। तो हमें बस मेन क्या समझना है, ये तीन पार्ट्स हमें समझने हैं यहाँ पर, एस्थेनिक, एथलेटिक, फाइनिक। एस्थेनिक कौन से होते हैं, जो दुबले पतले होंगे, जो हमने एक बार रिपीट कर लेते हैं। Kretschmer कहाँ के थे, जर्मन के रहने वाले थे, साइकेट्रिस्ट थे। उन्होंने किसके ऊपर रिसर्च करी, ह्यूमन बॉडी टाइप के ऊपर, टाइपोलॉजी के ऊपर उन्होंने सर्च करी, और उसके अंदर उन्होंने बताया कि जो उनका बॉडी टाइप होता है, जो उन लोगों का बॉडी टाइप होता है, उनको ही देख के उन्होंने पर्सनैलिटी करेक्टरिस्टिक्स बता दी। उन्होंने, उनका जन्म 8 अक्टूबर 1888 के अंदर हुआ था और उनकी मृत्यु 18 फरवरी 1964 के अंदर हुई थी, जो हमने पढ़ा। फिर हमने पढ़ा कि फर्स्ट आपका टाइप कौन सा होता है इसके अंदर, एस्थेनिक। एस्थेनिक हमारा क्या होता है, शक्तिहीन जिसे हम बोलते हैं कि इसके अंदर लोग दुबले पतले होते हैं, बिल्कुल ही इनकी बॉडी लीन होती है, लंबे और पतले होते हैं, मसल मास इतना नहीं होता है, बस और सिर्फ और सिर्फ हड्डियाँ होती हैं इनके अंदर। जैसे हम यहाँ पे एक बार पिक्चर बना देती हूँ, ये यहाँ पर एक पर्सन है जिसका बॉडी टाइप कैसा है, बिल्कुल स्किनी है, यहाँ पर पतली पतली टांगे और लंबे हैं, तो आप इससे ध्यान रखोगे यहाँ पर। क्लियर।
ये इनका बॉडी टाइप हो गया है इनका। पतले दुबला लोग हैं यहाँ पर, ये अनसोशेबल रहते हैं, मिलना जुलना इन्हें पसंद नहीं होता, ज़्यादा शर्माते हैं, ये अकेले रहना इन्हें पसंद होता है। दूसरा टाइप आया आप लोगों का इसके अंदर यहाँ पर एथलेटिक। एथलेटिक कौन होते हैं? जिनका मसल मास और बोन के बीच में बैलेंस होता है, ना तो ज़्यादा मांस होता है, ना ही ज़्यादा यहाँ पर इतना मोटापन होता है, ना ही ना ही ज़्यादा पतले होते हैं, हेल्दी नेचर के रहते हैं इनका। तो इनका पर्सनैलिटी कैसी बताई कि ये एनर्जेटिक रहते हैं, यहाँ पर ये पॉजिटिव रहते हैं, किसी भी सिचुएशन के अंदर वो एडजस्ट कर सकते हैं, सबसे मिलते जुलते हैं। तीसरा आता है फाइनिक, जिसे हम बोलते हैं, ये होते हैं गोल मटोल लोग, इसे तो आप ध्यान रख लोगे गोल गप्पे के नाम से। क्लियर? तो इन्हें आप याद रखोगे फाइनिक को गोलगप्पे के नाम से, कि यहाँ पर जो ये लोग होते हैं एकदम जो आप देखते होंगे, ये हो गए आपके गोलगप्पे जैसा। यहाँ पर ये फ्रेंडली नेचर के होते हैं, यहाँ पर ये सोशेबल रहते हैं, मिलनसार रहते हैं, दूसरों से मिलना जुलना इन्हें अच्छा लगता है, यहाँ पर ये फ्रेंडली रहते हैं एकदम। तो ये आपका एक्सोवर्ट में भी आ जाएगा। तो ये ऐसे इस टाइप के लोग होते हैं और चौथे के अंदर ही तीनों का मिश्रण होता है। क्लियर हुआ? तो ये थी आपकी आज की थ्योरी Kretschmer साहब की। इसके अंदर हमने पढ़ा ये टाइप थ्योरी के अंदर आता है, किसके अंदर? टाइप थ्योरी के अंदर आता है पर्सनैलिटी के, ये आप ध्यान में रखोगे। क्लियर हुआ? अगर आज का सेशन आपको अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें, इसको ज़रूर लाइक कीजिए एंड शेयर कीजिए। इसको हम अपनी पर्सनैलिटी की थ्योरी को अच्छे से हम कवर करके चलेंगे। क्लियर है? Thank you so much.